जय हिंद सभी को, उम्मीद है आप बेहतर होंगे, अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। तो ro aro की तैयारी करने वाले सारे मेरे दोस्तों का मैं अभिषेक स्वागत करता हूं UP Sangam by MD classes के प्लेटफॉर्म पर। और आइए आज लेकर चलते हैं कुछ लल्लन टाप शानदार से सवालों की श्रृंखला। और आप जानते हैं ये आज के जो सवाल हैं वो घटना चक्र के पूर्वावलोकन से लिए गए हैं। तो अगर आप भी पूरी तरह से तैयारी करना चाहते हैं और एकदम मंथन करना चाहते हैं साइंस के सवालों का, तो आप सभी का स्वागत है। क्लास में जुड़ते ही लाइक जरूर कीजिएगा और बिल्कुल पूरी एनर्जी के साथ एक वादा भी कीजिएगा कि आज की पूरी क्लास शुरू से लेकर लास्ट तक आप <coughs> बने रहेंगे हमारे साथ। तो क्या हालचाल है भाई आप सभी लोगों के, उम्मीद है आप बेहतर होंगे। तो सभी का स्वागत है, वेरी वेरी गुड इवनिंग सभी को। और आइए लेकर चलते हैं आज के सेशन में कुछ कुछ प्यारे और कुछ लाजवाब से सवालों की तरफ। तो चलिए ro aro 2023 की तैयारी करने वाले सारे दोस्तों के लिए आज साइंस के सेशन में हम आपको पूर्वावलोकन के पीवाईक्यू, हाँ जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है, पीवाईक्यूज हैं, उसके सवालों को लेकर चलते हैं। तो सभी का स्वागत है। जंतु विज्ञान, हाँ बिल्कुल भैया खुशबू स्वागत है आपका। जितेंद्र जी आपको वेरी वेरी गुड इवनिंग। पूछा है जूलॉजी का, जूलॉजी किसका अध्ययन है? जूलॉजी से सवाल पहला पूछा है, आप जवाब देंगे जूलॉजी। ऐसे ही आप बायोलॉजी जानते हैं और आप जानते हैं कि बायोलॉजी के अंतर्गत हम दो ही विषय को पढ़ते हैं। एक हम पढ़ते हैं बॉटनी, जिसको हम वनस्पति विज्ञान कहते हैं, और दूसरे को हम कहते हैं जूलॉजी, जिसको हम जंतु विज्ञान कहते हैं। तो ये क्या होता है? वनस्पति विज्ञान। कौन सा विज्ञान होता है? वनस्पति विज्ञान। और ये क्या होता है? जंतु विज्ञान। तो वनस्पति विज्ञान और जंतु विज्ञान ये दो विज्ञान है। क्लियर? तो आपसे जूलॉजी पूछा हुआ है क्या है, जवाब सभी को देना है। वादा करिएगा कि पूरी साथ पूरी एनर्जी के साथ आज की क्लास में बने रहेंगे। वनस्पतियों का अध्ययन, जानवरों का अध्ययन नहीं, जीवित और मृत दोनों होंगे। यहाँ पे जूलॉजी में बांटवारा नहीं हुआ है, जीवित हो कि मृत हो, दोनों प्रकार के जीवों की बात करेंगे। और बायोलॉजी के जनक किसको कहते हैं? तो बायोलॉजी के जनक हम अरस्तु को कहते हैं, एरिस्टोटल को कहते हैं। और जूलॉजी के भी जनक इन्हीं को कहते हैं, जबकि वनस्पति विज्ञान के जनक हम थियोफ्रेस्टस को कहते हैं। हम किसको कहते हैं? थियोफ्रेस्टस को कहते हैं।
चलिएगा आगे चले सवालों के तरफ। हाँ बहुत बढ़िया सिमरन तिवारी, बहुत बढ़िया। आगे अगले सवाल के तरफ हम चलते हैं और अगले सवाल के बारे में बात करें तो सूची एक को सूची दो से मिलान करते हैं। ये चारों ऑप्शन को मिलान करके बताइएगा कि यहां पर क्या सही जवाब आपके पास होने वाले हैं। इसका जवाब आपको देना है। पक्षी, वंशागति, पर्यावरण, जीवाश्म, क्या जवाब होगा? देखिएगा, अगर पक्षी की बात करें तो आर्निथोलॉजी होगा, वंशागति की बात करें तो जेनेटिक्स होगा, पर्यावरण की बात करें तो इकोलॉजी होगा और जीवाश्म के लिए आपका पैलियोबायोलॉजी होगा। तो यहां पर सही जवाब जो है आपका तीन चार दो एक ये वाला है, यानी बी ऑप्शन है। और सबसे पहले जवाब दिया है, बड़ा बड़ा लिखो सर, यह कागज नहीं है। अच्छा ठीक है मेरे भाई, चलिए बड़ा और कर देते हैं। तो यहां पे सही जवाब जो है बी ऑप्शन का है। चलिए अगला सवाल है आपके सामने, वो पूछा हुआ है फूलों के अध्ययन को क्या कहते हैं? फूलों के अध्ययन को क्या कहते हैं बताइएगा। हाँ नेहा जवाब दीजिएगा। सभी लोग से एक ही आग्रह है कि रिक्वेस्ट है कि पूरी एनर्जी के साथ एक बार सेशन को लाइक कर दीजिए और बताइए क्या होने वाला है। फूलों के अध्ययन को, जैसे फलों के अध्ययन को हम पोमोलॉजी कहते हैं, वैसे ही फूलों के अध्ययन से जुड़ा हुआ सवाल आपके पास आया है। क्या कहेंगे फूलों के अध्ययन को, क्या कहेंगे फूलों के अध्ययन को, क्या कहेंगे? चलिए तो देखिएगा, अगर आपसे फलों का अध्ययन पूछता है ना, फल का अध्ययन, तो फल के अध्ययन को हम पोमोलॉजी कहते हैं। क्या कहते हैं? पोमोलॉजी। अच्छा, फूलों का अध्ययन कहता है तो आप एंथोलॉजी कहेंगे। पैलिनो पैलिनोलॉजी जो होता है परागकण का अध्ययन है, परागकण का अध्ययन है। घास का अध्ययन एग्रेस्टोलॉजी है और यहां पर फ्रेनोलॉजी जो है मस्तिष्क के विभिन्न भागों का अध्ययन है, मस्तिष्क के विभिन्न भागों का अध्ययन है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। पूछा हुआ है कीटों के वैज्ञानिक अध्ययन को क्या कहते हैं, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है और ये आपके एग्जाम में ये सवाल बार बार आया है, कीटों का अध्ययन, क्योंकि हाँ जीवाश्म को पैलियोनोलॉजी, बहुत बढ़िया, तो गलत हो गया। अच्छा, तो इस सवाल का जवाब क्या होगा, थोड़ा मुस्कुराते हुए जवाब देना है। इक्थियोलॉजी, पैरासिटोलॉजी, मेलेकोलॉजी, एंटेमोलॉजी। तो कीट का अध्ययन जब भी कहेगा तो कीट का अध्ययन हम क्या बोलेंगे, एंटेमोलॉजी बोलेंगे। और एक बात और ध्यान पे रखिएगा कि भैया मछली उछली के बारे में कहे तो आपको फिश के बारे में कहे तो किसका जवाब देना है, ये। पैरासिटोलॉजी में परजीवी के बारे में हम बात करते हैं और मेलेकोलॉजी में हम मोलस्का यानी घोघा संघ के जीवों का बात करते हैं, घोघा संघ के जीवों का बात करते हैं। तो यहां पे सही जवाब आपने दिया है। एकदम शुरुआत से आपको लेकर चलते हैं। सवाल पूछा निम्नलिखित में से कौन सा विषय जनसंख्या एवं मानव समुदाय के महत्वपूर्ण आंकड़ों के अध्ययन से संबंधित है? यहां पर जवाब दीजिएगा। अरे वाह, बहुत बढ़िया राहुल, इसका जवाब क्या होने वाला है बताइए। हाँ, इस सवाल का जवाब निम्नलिखित में से कौन सा विषय जनसंख्या एवं मानव समुदाय के महत्वपूर्ण आंकड़ों के अध्ययन से संबंधित है? तो यहां पर क्या होने वाला है? जन, हाँ, जनांकिकी। क्या होने वाला है? जनांकिकी। यहां पे सही जवाब जो है आपके लिए सी होगा। बहुत बहुत धन्यवाद भैया नेहा, क्लियर है। देखिए जनसंख्या हो जाए तो देखिएगा जब भी कोई एक व्यक्ति होता है ना, एक जीव, और इसी जीव की संख्या को हम क्या कहते हैं? जनसंख्या कहते हैं। और अलग अलग जनसंख्या से हमारे पास क्या बनते हैं? समुदाय बनते हैं। और यही समुदाय जो है आगे चल के आपके पास पारिस्थितिक तंत्र और एक एक करके अलग अलग चीजें बनाई जाती है। चलिए पूछा है विभिन्न संस्कृतियों के वैज्ञानिक विवरण के तुलनात्मक अध्ययन को क्या कहते हैं? विभिन्न संस्कृतियों के वैज्ञानिक विवरण के तुलनात्मक अध्ययन को क्या कहते हैं? चलिए बताइए जवाब क्या होने वाला है राहुल, इसका जवाब दीजिएगा। विभिन्न संस्कृतियों के वैज्ञानिक विवरण के तुलनात्मक अध्ययन को आप क्या कहेंगे? तुलनात्मक अध्ययन को आप क्या कहेंगे? जवाब दीजिएगा। ठीक है, इसमें क्या जवाब होगा? इथेनोलॉजी होगा या डी होगा? सभी ने एक ही जवाब दिया है, एथिक्स। विभिन्न संस्कृतियों के बारे में अगर हम बात करेंगे तो क्या इसका सही जवाब आप एथिक्स पे जाएंगे? क्लियर है या हाँ, क्या बोलेंगे इसका सही जवाब? चलिए आगे लेकर चलते हैं। इसका इसका सही जवाब इथेनोलॉजी पे जाएंगे। किस पे जाएंगे? इथेनोलॉजी पे जाएंगे। इथेनोलॉजी, विभिन्न संस्कृतियों के विवरण के तुलनात्मक अध्ययन को हम क्या कहेंगे? इथेनोलॉजी कहेंगे। यहां पर एक सवाल आपसे पूछा है, जैविक जगत में होने वाले कार्य, गुण व पद्धति के अध्ययन को, इस ज्ञान को मशीनी जगत में उपयोग करने को क्या कहते हैं? मशीनी जगत में बायोमेट्री है, बायो बायोनिक्स है, बायोनॉमी है, बायोनोमिक्स है, या आपका बायोमेट्री है। हाँ हाँ, एथिक्स आपका वैसे क्या होता है भाई? नैतिक शास्त्र राहुल जी कह रहे हैं। इस सवाल का जवाब दीजिएगा। इस सवाल का जवाब आप क्या चुनेंगे? इसका जवाब दीजिएगा, क्या चुनेंगे भाई? इसका सही जवाब क्या होने वाला है? जैविक जगत में होने वाले कार्य, गुण और पद्धति के अध्ययन को या इस ज्ञान के मशीनी जगत का उपयोग करने को क्या कहते हैं? तो बायोनिक्स कहते हैं। यहां पे सही जवाब आपका बायोनिक्स हो गया, क्लियर, यानी ए ऑप्शन है। चलिए अगला सवाल है आपके सामने, वो पूछा हुआ है पैलियो वनस्पति के अंतर्गत हम किसका अध्ययन करते हैं? पैलियो वनस्पति, ये जवाब आप जानते होंगे। पैलियो का मतलब एक लड़का कुछ देर पहले इसके बारे में बोला था, तो भैया इसके बारे में अभी कुछ देर पहले कुछ लोग बोल रहे थे, आप इसमें किसका जवाब चुनेंगे बताइए, क्या चुनेंगे इसमें? पैलियो वनस्पति के बारे में मैं आपसे कहना चाहता हूं, एक आपने एक लियोनार्डो दा विंसी का नाम सुना होगा, फादर ऑफ फॉसिल, जो जीवाश्म जगत के पिता हैं उसको हम लियोनार्डो दा विंसी हैं।
लियोनार्डो दा विंसी, भैया इनके बारे में आप जानते होंगे, इन्होंने बहुत सारी पेंटिंग बनाई है, बहुत सारी पेंटिंग बनाई है। मोनालिसा पेंटिंग इन्हीं के द्वारा बनाई गई है। यहां पर इसमें से कोई नहीं होगा क्योंकि इसका सही जवाब जो है ना वो है आपका जीवाश्म, जीवाश्म है। और जीवाश्म के भारत में डॉक्टर बीर, हाँ, बीरबल साहनी यहां पर आएगा। क्लियर है? भारत में कौन आएगा भाई? तो भारत में आपके पास इंडियन पैलियो बॉटनी के जो जनक होंगे, जीवाश्म वनस्पति के जनक कौन होंगे आपके लिए? प्रोफेसर बीरबल साहनी। भारत में जीवाश्म वनस्पति के जनक कौन होंगे? जीवाश्म वनस्पति के जनक जो होंगे डॉक्टर बीरबल साहनी होंगे। गोरखपुर में, लखनऊ में, लखनऊ यूनिवर्सिटी में इनके नाम पर आप जानते हैं कि विभाग है, विभाग का नाम जीवाश्म वनस्पति जो है, हाँ, इनके नाम पर विभाग बना हुआ है बीरबल साहनी के नाम पे ही। चलिए अगला सवाल आपके सामने पूछा हुआ है, पूछा हुआ है रेशम कीट पालन को क्या कहते हैं। देखिए ये सवाल के बारे में अगर आप जाने तो रेशम से आप जानते हैं कि सहतूत की पत्तियों पर ये उगते हैं, सहतूत की पत्तियों पर उगते हैं। और यहां पर जो चार ऑप्शन है ना, हार्टिकल्चर से लोग कंफ्यूज होते हैं कि फ्लावर की फ्रूट, तो यहां पर फ्लावर से ही तो फ्रूट बनता है, दोनों लेते हैं। फ्लोरिकल्चर से केवल फूल की बात करते हैं, सेरीकल्चर से रेशम की बात, और एपीकल्चर से शहद की बात करते हैं। एपीकल्चर से किसकी बात करते हैं? शहद की। बोलो एपीकल्चर से किसकी बात करते हैं मेरे भाई? शहद की। हाँ बिल्कुल, ये सारी काम उन्होंने ही किया था। हाँ एक को हम बिल्कुल। यहां पर एक सवाल है, मधुमक्खी का उपयोग किया जाता है, बताइए मधुमक्खी का उपयोग किया जाता है इसमें से किसमें? देखिए टिश्यू कल्चर से आप जानते हैं प्लांट्स का निर्माण होता है, प्लांटलेट छोटे छोटे पौधों का निर्माण होता है। पीसी कल्चर, पीसी कल्चर क्या है? मछली उत्पादन होता है, है ना। एपी कल्चर आपके लिए शहद होगा और सेरीकल्चर क्या होगा? रेशम होगा। एकदम भैया खुद रही, खुश रहिए भैया। हाँ बिल्कुल, चलिए क्लियर है, आगे चलें। पूछा है निम्नलिखित में से कौन सा एक सही है, इसमें से सही बताइएगा। फलों की खेती, सब्जियों की खेती, फसलों की खेती और फूलों की खेती। एक निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है, यानी एक आपका गलत है। इसमें से किसको एक गलत मानेंगे? एक गलत है, आपको जवाब देना है। एक जवाब दीजिए, इसमें से कौन सा गलत है, सही सुमेलित नहीं है।
सही सुमेलित नहीं है, किसको चुनिएगा? देखिएगा, फूलों की खेती को हम एग्रो फ्लोरिकल्चर कहते हैं, फसलों की खेती को हम एग्रोनॉमी कहते हैं, ये भी सही है। सब्जियों की खेती है, सब्जियों की खेती को क्या हार्टिकल्चर कहते हैं, क्या गलत है? इसका सही जवाब क्या है? फलों की खेती। ए, सही जवाब क्या है कि इसमें से गलत कौन सा है? यही, तो इसमें से सी ऑप्शन आपका गलत है, ठीक है। सी ऑप्शन खुशबू का सही है, रश्मि पटेल का भी सही है, और बिल्कुल दीपक जी का सही है, नेहा का सही है, ठीक है। यहां पर एक और सवाल पूछा है, सब्जियों के लिए काम आने वाले पौधों के अध्ययन को क्या कहते हैं? ये जवाब था, इसीलिए हम पिछले सवाल में आपको आंसर नहीं बताए। चलिए बताइए क्या होगा? नहीं पूछा है इसीलिए तो सी आया है ऑप्शन, हाँ क्लियर, नहीं पूछा इसीलिए सी आया है। बताइए क्या होगा? हाँ, इसका जवाब क्या देंगे आप? सब्जी के लिए क्या देंगे? फ्लोरिकल्चर, पोमोलॉजी। पोमोलॉजी देखिएगा, अगर हम ऐसे कहते हैं ना फल के बारे में, तो आप जानते हैं अंडाशय से किसका निर्माण होता है? फल का। अंडाशय से किसका निर्माण होता है? फल का। और बीजांड से किसका निर्माण होता है? बीज का। क्लियर है ना, बीजांड से बीज का। और ये सारा निर्माण जो होता है निषेचन के उपरांत होता है। अगर निषेचन के बाद अंडाशय से फल बनेगा तो सत्य फल होगा, नहीं बनेगा तो झूठा असत्य या कूट फल होगा। ओलेरीकल्चर, ओलेरीकल्चर लगभग सभी के जवाब सही है। पूछा है कौन गलत है, सुमेलित नहीं है मतलब कौन सा इसमें गलत है, जवाब दीजिए। एक जवाब बताइए क्या होने वाला है, इसका सही जवाब चुनिएगा। पूछा हुआ है कि भैया एपीकल्चर शहद वाला है, सेरीकल्चर सिल्क वाला है, पीसी कल्चर क्या है, इसमें से एक चुनिए। हाँ बिल्कुल, लाइक वाइक करो भैया एकदम। क्या गलत हो गया? पीसी कल्चर गलत हो गया, ओके पक्का। चलिए पीसी कल्चर सबने गलत किया है, ओके भाई। तो हार्टिकल्चर फूल सही होगा, सेरीकल्चर सिल्क वर्म और शहद। तो पीसी कल्चर क्या होगा? मछली जल की रानी है, जीवन उसका पानी है। बिल्कुल बहुत बढ़िया। अगला है निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी सुमेलित है? कौन सी जोड़ी सुमेलित है, इसका जवाब आपको देना है। कौन सी जोड़ी सुमेलित है बताइए। सही है, सही जोड़ी क्या है? अभी आपने एंटेमोलॉजी कीट के लिए पढ़ा था, शब्दकोश का संकलन, लेक्सिकोग्राफी से बहुत बार क्वेश्चन आया है, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। लेक्सिकोग्राफी, शब्दकोश का संकलन क्या कहलाता है? लेक्सिकोग्राफी कहलाता है। ये वाला ऑप्शन आपका क्या है, सही है। वीटीकल्चर पूछा है, वीटीकल्चर निम्न में से उत्पादित होता है। देखिएगा यहां पर एक केचुआ पूछता है, तो केचुआ पूछता है तो वर्मी कल्चर होता है।
केचुए का उत्पादन क्या होता है? वर्मी कल्चर। लेकिन अगर हमसे वीटी कल्चर पूछता है तो सभी लोग जवाब दीजिएगा। बहुत बढ़िया, धुआंधार तरीके से जवाब आ रहा है, अंगूर, अंगूर, क्लियर, हाँ अंगूर। चलिए अगला सवाल है कि भैया वीटी कल्चर के बाद कीट का संवर्धन क्या है? कीट का संवर्धन पूछा है, कीटों की वृद्धि, जंतुओं का अध्ययन, मछलियों का अध्ययन या कीटों को मारने का विज्ञान। ये दोनों तो नहीं होगा, इन दोनों में से एक बताओ। कीट संवर्धन का क्या मतलब होगा? बताइए, कीट संवर्धन का क्या मतलब होगा? बिल्कुल कीट का जंतु से तो संबंध होगा नहीं, यानी ये भी ऑप्शन गलत, ये वाला सही। कीट संवर्धन की बात का है और आर्थ्रोपोडा संघ में कीट आते हैं। अगर कीट की बात हम करें तो आर्थ्रोपोडा, जिसको हम कहते हैं लार्जेस्ट फाइलम, सबसे अधिक जीव इसी में पाए जाते हैं। लार्जेस्ट फाइलम किसमें, किसको कहते हैं? आपका आर्थ्रोपोडा को कहते हैं। पूछा है वर्मी कल्चर में प्रयुक्त वर्म होता है, वर्मी कल्चर, तो वर्मी कल्चर में टेप वर्म होगा, सिल्क वर्म होगा, थ्रेड वर्म होगा। वर्मी कल्चर में क्या होगा भैया? एक बार दहाड़ो, वर्मी कल्चर किसको चुनेंगे? थ्रेड वर्म को, अर्थ वर्म को, किसको चुनेंगे? हाँ अर्थवर्म को। अच्छा, अर्थवर्म एनिलिडा संघ, संघ में आते हैं। किसमें आते हैं? एनिलिडा। एनिलिडा यहां पर केचुआ होते हैं, जिनके शरीर आप जानते हैं छोटे छोटे अंगों में विभाजित होते हैं। तो यहां पर ये आपका डी ऑप्शन बनेगा ना। चलिए अगला जवाब है, जेनेटिक्स निम्न में से किसका अध्ययन है? जेनेटिक्स मेंडल का नियम है, जैव विकास है, डीएनए की संरचना है, अनुवांशिकता और विरचन है। क्या है भाई? डी ऑप्शन अनुवांशिकता और विचरण, यानी विभिन्नता के बारे में पढ़ना, विचरण, अनुवांशिकता या अनुवांशिक कैरेक्टर के बारे में। अच्छा, डीएनए की संरचना तो सबने पढ़ी है ना, वाटसन और क्रिक को तो सबने पढ़ा होगा, बोलो क्लियर है। जैव विकास, जैव विकास के बारे में पहला सिद्धांत जो सबसे सर्वमान्य सिद्धांत है वो ए आई ओपेरिन का है। मेंडल ने तीन अनुवांशिकी संबंधित नियम दिए थे और बिल्कुल आपने कहा सर जी डी ऑप्शन क्लियर है, तो एकदम क्लियर है। थोड़ा लाइक ठोको और अगले सवाल के तरफ चलो। क्वेश्चन नंबर उन्नीसवें का सही जवाब क्या है बताइएगा। पूछा हुआ है जेरेंटोलॉजी निम्नलिखित में से किसके अध्ययन से संबंधित है? जेरेंटोलॉजी। और देखिए इस बार आपको पता है कि भैया ro aro में कितने फॉर्म भरे गए हैं, थोड़ा याद दिलाइए एक बार आप लोग। सुने बहुत ज्यादा फॉर्म भरे गए हैं। लल्ला बताओ कितने फॉर्म भरे, भरे गए हैं?
क्लियर है ना? इस बार बहुत सारे फॉर्म भरे गए हैं और इसी में से एक सीट आपको लेनी है, लेनी है ना एकदम पूरी एनर्जी के साथ। ये वृद्ध वृद्ध लोगों के अध्ययन को हम क्या कहते हैं? जेरेंटोलॉजी। दस लाख, साढ़े दस लाख के करीब, और ये इतिहास में पहली बार हुआ है, है कि नहीं? तो चलो भाई ध्यान दीजिएगा, और इसी में आपको एक सीट अपने लिए लेनी है। पूछा है वृद्धावस्था एवं काल प्रभावन के विषय में ज्ञान प्राप्त करने की विधा को क्या कहते हैं? तो सेम सवाल है, सेम सवाल है, क्या है? वृद्धावस्था एवं काल प्रभावन के विषय में। तो इसमें वृद्धावस्था व काल प्रभावन क्या है? जेरेंटोलॉजी है। क्या है आपका? जेरेंटोलॉजी है। क्लियर है ना? चलिए, आंकोलॉजी किससे संबंधित होता है? कैंसर से। अच्छा, कैंसर की जांच हम करते हैं बायोप्सी, बायोप्सी। और आप जानते हैं आर्निथोलॉजी जो होता है, आर्निथोलॉजी वो पक्षी के लिए होता है। अच्छा, बर्डमैन के नाम से कौन जाना जाता है भारत में? बर्डमैन के नाम से कोई बताएगा? बर्डमैन के नाम से कौन जाना जाता है? चलिए अगले सवाल के तरफ चलते हैं और इसका जवाब दीजिएगा। अब देखिएगा सेम सवाल है, इसको रहने दीजिए, ठीक ना। ये मानव एंथ्रोपोलॉजी जो होता है मानव के विकास का, मानव विकास का अध्ययन है ये तो आप, हाँ। पैडोलॉजी का संबंध किससे है? पैडोलॉजी बीज, प्रदूषण, मिट्टी या वायुमंडल। पैडोलॉजी का सम, हाँ, सम, का संबंध इसमें किससे है? कोई बताए एक। पैडोलॉजी, सलीम अली, बहुत बढ़िया। पैडोलॉजी का सरिता कह रही है सर जी ए होगा, वायुमंडल ना बाबू, मिट्टी होगा। क्या होगा? मिट्टी होने वाला है। चलिए, पूछा है अस्थियों का अध्ययन विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत करते हैं? अस्थियों का अध्ययन, अगर हम भूगर्भ का अध्ययन करें, जियोलॉजी मतलब भूगर्भ विज्ञान, भूगर्भ विज्ञान, हाँ। और बोन के बारे में हम ऑस्टियोलॉजी, और ब्लड के बारे में अगर हम कहें तो सीरोलॉजी, ब्लड के बारे में, और ऑस्टियोलॉजी। और बोन की कोशिका को क्या कहते हैं? बोन सेल का नाम क्या है? ऑस्टियोसाइट। ऑस्टियोसाइट किसकी कोशिका है? बोन की कोशिका है, बोन की कोशिका है, है ना। हाँ, चलिए अगला सवाल है भाई, पूछा है सर्पों के विषय में जानकारी किससे प्राप्त होती है? सर्पों के विषय में। अब देखो आर्निथोलॉजी तो इसमें होगा नहीं, क्योंकि आर्निथोलॉजी पक्षी से जुड़ा हुआ है, और आप जानते हैं सर्प आपके रेंगने वाले जानवरों में आते हैं, यानी सर्प किसमें आते हैं? रेंग कर चलने वाले जानवरों में। तो आप इसमें सही जवाब किसको देंगे?
सर्पेंटोलॉजी, हर्पेटोलॉजी या आर्निथोलॉजी या इक्थियोलॉजी, इसमें से किसको चुनोगे बताओ, इसमें से किसको चुनोगे? सर्पेटोलॉजी, इक्थियोलॉजी में हम लोग किसके बारे में अध्ययन करते हैं? मछली के बारे में। आप जानते हैं मछली जबड़े वाली, बिना जबड़े वाली, अलग अलग तरह की मछली आती है। सर्पेंटोलॉजी जो होते हैं सांप, अच्छा सांप में एक विष ग्रंथि पाई जाती है, क्या पाई जाती है? विष ग्रंथि पाई जाती है ना। तो विष ग्रंथि जो होती है पैराटॉइड ग्लैंड होती है, पैराटॉइड ग्लैंड यानी लार ग्रंथि होती है। कई के बार ये सवाल पूछता है, कई के बार पूछता है तो लार ग्रंथि पूछता है, लार ग्रंथि। पूछा है निम्न में से बेमेल को ज्ञात कीजिए। एक ऐसा है जो इनमें से मैच नहीं कर रहा है वो, हाँ एक ऐसा है जो बेमेल है, बायोलॉजी से जुड़ा हुआ नहीं है। भैया कौन इसमें से बायोलॉजी से जुड़ा हुआ नहीं है बताइएगा। फिजियोलॉजी, पैथोलॉजी, साइकोलॉजी, बैक्टीरियोलॉजी, क्या होगा? तो बैक्टीरियोलॉजी जो होता है वो जीवाणु से जुड़ा हुआ होता है। साइकोलॉजी ये नहीं है, पैथोलॉजी सब बायोलॉजी से जुड़े हुए हैं, ठीक ना। बस एक फिजियोलॉजी मतलब शरीर के अंदर की जो क्रियाकलाप, पाचन, श्वसन, उत्सर्जन, ये सारे तंत्र होते हैं, उसको हम फिजियोलॉजी कहते हैं। और आजकल आप जान रहे हैं हाइड्रोफोनिक्स टेक्निक के बारे में आजकल बड़ा मार्केट में ये बना हुआ है कि हाइड्रोफोनिक्स टेक्निक, हाँ ऐसे हाइड्रोफोनिक्स है, ऐसे ही एरोफोनिक्स है, एरोफोनिक्स है। एरोफोनिक्स क्या है? वायु में कृषि। और हाइड्रोफोनिक्स क्या है? आपका मृदा विहीन कृषि, मृदा विहीन प्लांट लगाना, मृदा विहीन प्लांट। हाइड्रोफोनिक्स बिना मिट्टी के खेती करना, इसी को हम कहते हैं बिना मिट्टी के खेती, ठीक है। हाँ चलिए अगला सवाल देखिएगा। पूछा है नीचे दिए गए सही कालक्रम को चुने, जो सबसे पुराना है वो सबसे पहले आएगा। बताइए सही कालक्रम को चुने, सही कालक्रम को चुने। इओसीन, मायोसीन, प्लास्टोसीन, होलोसीन, यानी ए और डी तो नहीं होने वाले। हाँ यही बिल्कुल। बैक्टीरियोलॉजी जी देखो यहां पे आप ओके, साइकोलॉजी यहां पर बेमेल है, बैक्टीरियोलॉजी, अच्छा एक मिनट एक मिनट, ओके, यहां पर तो बैक सही बात आप कह रहे हैं, बैक्टीरियोलॉजी यहां पर अलग होगा। साइकोलॉजी तो आदमी के मस्तिष्क से जुड़ा हुआ है, ठीक है, मनुष्य से ही जुड़ा हुआ है। यहां पर चुनिएगा एक क्या आएगा आपके पास, इसके बारे में बताइए क्या आने वाला है। देखिएगा यहां पर इयोसिन, मायोसिन, प्लायोसिन, प्लास्टोसिन और होलोसिन, ये रटना पड़ेगा। छत्तीसगढ़ में आया था, आपके यहां नहीं आएगा। ट्राइएसिक, जुरेसिक आपके यहां आ सकता है। यहां पर पूछा है कि भैया निम्नलिखित में से कौन सी गैस पृथ्वी के वायुमंडल में अनुपस्थित थी? बहुत पहले ऐसी एक गैस है जो पृथ्वी के वायुमंडल में क्या थी, अनुपस्थित थी। कौन सी गैस ऐसी है जो अनुपस्थित थी, बताइए। एक ऐसी गैस है इसमें से। देखिए सबसे पहला जो वातावरण था उसमें ऑक्सीजन नहीं था, ऑक्सीजन आपका जल से निकला है, और पहली बार जब ऑक्सीजन निकला है तो ब्लू ग्रीन एल्गी के द्वारा निकला है, जिसको हम साइनोबैक्टीरिया कहते हैं। नीला हरा शैवाल, यही होगा, नीला हरा शैवाल। चलिए आगे चलते हैं। पूछा है निम्नलिखित कथनों में विचार कीजिए, पृथ्वी का चुंबकीय क्षेत्र हर कुछ सौ हजार सालों में उत्क्रमित हुआ है। पूछा है निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? तीन है, जब जीवित जीव पैदा हुए तो उन्हें आरंभिक वायुमंडल को बदल दिया। पृथ्वी जब चार हजार मिलियन वर्षों से भी अधिक पहले बनी तो ऑक्सीजन चौवन प्रतिशत थी, कार्बन डाइऑक्साइड नहीं था। इसमें से आप ध्यान से देखकर करिए कैसे जवाब होगा। अभी हमने आपसे क्या कहा कि पहले कार्बन डाइऑक्साइड आया, यहां पे पूछा है कौन सा सही है, यानी दूसरा वाला तो सरासर गलत है, और सरासर गलत होने का मतलब आपका बी और डी दोनों के दोनों गलत है। बी और डी दोनों के दोनों क्या है, गलत है। तो इसका जवाब चुनिएगा क्या होगा, इसका जवाब चुनिएगा। आप जानते हैं कि जब भी पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र के बारे में हम बात करें तो हजार सौ सालों के बाद से आप जानते हैं, हजार सौ सालों के बाद जानते हैं क्या होता है, पृथ्वी की जो अंदर की प्लेटें हैं वो मूव करती हैं, तो कुछ ना कुछ चुंबकीय क्षेत्र में बदलाव आता है। और जब जीवित जीव पैदा हुए तो उन्होंने पृथ्वी के आरंभिक वायुमंडल को बदल दिया, यानी पहले कैसा था रिड्यूसिंग, बाद में कैसा हुआ ऑक्सीडाइजिंग। तो पहले कैसा था रिड्यूसिंग, अपचायक था, और बाद में कैसा हुआ ऑक्सीडाइजिंग, ऑक्सीडाइजिंग, ठीक है। तो यहां पर सही जवाब ये वाला है।
ओके, चलिए आगे। पूछा है वर्तमान प्रमाण के अनुसार पृथ्वी पर जीव का उद्गम उद्गम हुआ है। पृथ्वी कितने वर्ष पुरानी है? तो चार बिलियन साल पुरानी है। लेकिन अगर हम आपसे कहें, क्या कह रहा है, पृथ्वी पर जीव का उद्गम कब हुआ है? तो जीव का उद्गम हुआ है आपके लिए ये डी वाला ऑप्शन सही, दो बिलियन साल, टू बिलियन साल पहले की बात बता रहे हैं। पूछा है पृथ्वी पर सबसे पुराना जीव कौन सा है? तो सबसे पुराना जीव जो है वो कीमोहेट्रोट्रॉफ है, लेकिन कीमोहेट्रोट्रॉफ के बारे में कभी सवाल नहीं पूछा क्योंकि वो सबसे प्रिमिटिव जीव थे, उनके बारे में प्रॉपर स्ट्रक्चर नहीं है। लेकिन पहला प्रकाश संश्लेषी जीव जो है, पहला प्रकाश संश्लेषी जीव वो नीला हरा शैवाल है, ब्लू ग्रीन एल्गी है। पहला प्रकाश संश्लेषी जीव कौन है? नीला हरा शैवाल। क्लियर है, नीला हरा शैवाल, ठीक है। अब आइए, पुस्तक द ओरिजिन ऑफ स्पेसीज किसने लिखी है? एक किताब है द ओरिजिन ऑफ स्पेसीज, ये किताब किसने लिखी है कोई बताए? लीनियस ने, लैमार्क ने, मेंडल ने, डार्विन ने। तो यहां पर आपको जवाब देना है। लीनियस के बारे में आप जान, जानते हैं, इन्होंने एक किताब लिखी थी जिसका नाम था सिस्टमा नेचुरी। मेंडल ने अनुवांशिकता, हाँ, अनुवांशिकता का सिद्धांत दिया और इन्होंने तीन नियम दिए, प्रधानता का नियम, पृथक्करण का नियम और स्वतंत्र अभियुवन का नियम। डार्विन ने ओरिजिन ऑफ स्पीसीज नाम की किताब लिखी। तो इसका सही जवाब यह है। अगला सवाल आपसे पूछा है, नेचुरल सिलेक्शन के बारे में पूछा है कि नेचुरल सिलेक्शन निम्न में से किस पर आधारित है? Over production, struggle of existence and variation, survival of the fittest. तो प्रकृति किसका चयन करती है? तो प्रकृति उसका चयन करती है जो सबसे फिट है और सबसे हिट है, यानी प्रकृति उसका चयन करती है जिसको जो सर्वाइवल ऑफ फिटेस्ट, यानी जो पूरी तरह से सर्वाइव कर रहा है। तो यहां पर क्या होने वाला है? C, survival of fittest. Theory of evolution पूछा हुआ है, थियरी ऑफ इवोल्यूशन के बारे में जवाब दीजिएगा। थियरी ऑफ इवोल्यूशन के बारे में Spencer, Darwin, Huxley. Huxley ने जीवद्रव्य को जीवन का आधार कहा था। हक्सले ने क्या कहा था? इन्होंने कहा था जीवद्रव्य जो होता है जीवन का आधार होता है। इन्होंने कहा है कि जीवद्रव्य क्या होता है? जीवद्रव्य जीवन का आधार होता है, ठीक है, हक्सले ने कहा। लेकिन विकासवाद का सिद्धांत भी किसने दिया? डार्विन ने। ओके, कोई डाउट तो नहीं? चलिए, पूछा है जैव विकास का सर्वप्रथम, जैव विकास को सबसे पहले किसने समझाया? न्यूटन ने। देखिए न्यूटन ने एक किताब लिखी थी जिसका नाम आपको पता है क्या? न्यूटन ने अलग अलग नियम भी दिए। न्यूटन ने गति के नियम दिए, न्यूटन ने गति के नियम के साथ साथ गुरुत्वाकर्षण का नियम दिया, और इन्होंने एक किताब भी लिखी थी गुरुत्वाकर्षण का नियम, जिसका नाम था प्रिंसिपिया। चलिए बताइए इसका सही जवाब क्या होगा। सबसे पहले किसने समझाया इवोल्यूशन को? तो एक वैज्ञानिक हुए लैमार्क, जिन्होंने यूज एंड डिसयूज के सिद्धांत को, जिसका उपयोग करोगे उसका विकास होगा और जिसका उपयोग नहीं करोगे तो उसका विकास नहीं होगा, वो विलुप्त हो जाएगा। जैसे सांप के पैर, सांप ने यूज करना छोड़ दिया, धीरे धीरे गायब हो गया, ठीक ना, वैसे ही इन्होंने अपने सिद्धांत को बताया था। विकास के उत्परिवर्तन के सिद्धांत का किसने प्रतिपादन किया था? उत्परिवर्तन का मतलब होता है डीएनए में एकाएक बदलाव। उत्परिवर्तन के बारे में आप जानते हैं, सडन चेंज इन डीएनए, इसी को उत्परिवर्तन कहते हैं। उत्परिवर्तन का मतलब डीएनए में एकाएक क्या होता है? बदलाव होती। और इसके बारे में बताने वाले कौन थे? Hugo de Vries. इसीलिए इनको हम फादर ऑफ म्यूटेशन की संज्ञा देते हैं, फादर ऑफ म्यूटेशन।
ह्यूगो डिब्रिज। चलिए अगला सवाल है, यहां पर एक आपके पास देखिएगा एक सूची दी हुई है, इसको मिलाइए। अभी हमने आपसे कहा उत्परिवर्तन का सिद्धांत किसने दिया? ह्यूगो डिब्रिज ने। अभी तो बोला था ना, किसने दिया था? ह्यूगो डिब्रिज ने। विकास का सिद्धांत किसने दिया? एक जीन एक परिकल्पना किसने दी? तो ये सवाल का जवाब आपको बताना है, बताइए क्या होगा। ओपेरान की अवधारणा किसने दी? ये पूरा सवाल देखिएगा, इसका जवाब क्या होने वाला है। तो पहले ऑप्शन का होगा, आप ध्यान से देखकर बताइए इसका सही जवाब क्या होने वाला है। देखिएगा तो यहां पर पहले वाले का चार, यानी ये दोनों सही, ये गलत, ये गलत। दूसरा देखिएगा विकासवाद का सिद्धांत किसने दिया था? तो ये आपके पास डार्विन ने। एक जीन और एक एंजाइम की परिकल्पना न्यूरोस्पोरा में दिया गया, न्यूरोस्पोरा में, और ये बीडल और टाटम ने दिया। ओपेरान की अवधारणा जैकब और मोनाड ने दी। चार तीन एक दो, option number B. Option number क्या होगा? बी। पूछा है, अगली है सूची, विकास का मुख्य कारक क्या है? विकास का मुख्य कारक क्या है बताइए, बताइए। लैंगिक जनन, प्राकृतिक वर्ण, हासिल किए हुए गुण या उत्परिवर्तन। आप जानते हैं कि डीएनए में एकाएक बदलाव आ जाता है, इसी को हम उत्परिवर्तन कहते हैं। लेकिन लैंगिक जनन से विभिन्नता आती है। लैंगिक जनन से क्या जनरेट होती है? विभिन्नता, वेरिएशन जनरेट होती है, विभिन्नता। तो मेरे हिसाब से इस एग्जाम का आंसर तो सी होना चाहिए था, लेकिन जो बीपीएससी ने इस उन्नीस सौ चौरानवे में जिसको माना है वो प्राकृतिक वर्ण है, नेचुरल सिलेक्शन को माना है। किसको सही माना है? नेचुरल सिलेक्शन को। ठीक है, क्लियर, कोई डाउट तो नहीं। अगला सवाल देखिएगा, जैव विकास के संदर्भ में सांपों के अंगों का लोप हो जाना। अब मैंने आपसे क्या कहा था, जिस अंग का उपयोग करोगे वह अंग रहेगा और जिसका उपयोग नहीं करोगे वह अंग विलुप्त हो जाएगा। तो उसमें विलुप्त हो जाने वाले अंगों का उपयोग, ये लैमार्क ने कहा था, अंगों का उपयोग तथा अनुपयोग किए जाने से संबंधित। तो ये लैमार्कवाद का सिद्धांत है। किसका सिद्धांत है? लैमार्कवाद का। तो भैया इस बार सबसे बड़ी भर्ती है आरओ की। समीक्षा अधिकारी के इतने पोस्ट नहीं आए थे, पहली बार इतने ज्यादा संख्या में पोस्ट आए और फॉर्म साढ़े दस लाख भरे गए। यानी देखा जाए तो इतने बड़े टक्कर में आप लोग हैं। इस बार बड़ा संघर्ष है, जो इस साल विजेता होगा उसका संघर्ष बड़ा होगा और बिल्कुल वो एक अलग ही छवि वाला होगा। तो बिल्कुल अगर आपकी पढ़ाई उसी तरह से चल रही है तो जाहिर सी बात है आप बेहतर करेंगे, शानदार करेंगे। और आती हैं, देखिएगा ro aro का पेपर जो है, जिसका बौद्धिक लेवल बेहतर है, जिसकी प्लानिंग बेहतर है, जिसके पढ़ना जो पढ़ाई जो है वस्तुनिष्ठ, ऐसे नहीं है कि वन लाइनर पढ़ रहे हैं आप। आप अगर चीजों को मिला के पढ़ते हैं, एक का प्रभाव एक सवाल को दूसरे से जोड़ते हैं, बिटवीन द लाइन का कॉन्सेप्ट आपको मालूम है तो ही आप बेहतर करेंगे। होता है ना, आप जानते हैं एनसीईआरटी ओरिएंटेड आपको रहना है, हर एक चीजें आपको एनसीईआरटी ओरिएंटेड रहना है, करंट अफेयर एनसीईआरटी ओरिएंटेड नहीं, वो तो आप जानते हैं कि हर बार बेहतर अलग से होगा और आप बेहतर करेंगे। यहां पर सही जवाब, अत्यधिक विविधता का कारण क्या है? उत्परिवर्तन होगा। क्या होगा इसका सही जवाब? ये सवाल देखिएगा थोड़ा परेशान आपको भी करेगा, लेकिन आप इसको उत्परिवर्तन ही चुनिएगा, क्योंकि जब भी कोई सडन चेंज हो जाए तो डीएनए आपका बदल जाएगा, जीन आपका बदल जाएगा। सही जवाब चालीसवें क्वेश्चन का क्या बनेगा? सी बनेगा, है ना। चलिए अगला सवाल आपसे पूछा हुआ है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सजीव जीवों में एक नई जाति की उत्परिवर्तन के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण है? देखिएगा प्राकृतिक वर्ण उत्परिवर्तन, नई जाति कैसे पैदा होगी? सात तारीख को रसगुल्ला खाने, सात को क्या है बाबू? सात को तो याद नहीं आ रहा, सात को तुम्हारी शादी है क्या? हम्म, चालीसवें का सी, प्राकृतिक, नहीं नहीं, यहां पर जवाब देखिएगा, इस सवाल के बारे में पूछा है तो परेशान ना होइएगा, इसका जवाब भी उत्परिवर्तन ही होने वाला है, क्योंकि जब भी कोई नया जीव बनेगा तो नए गुण आने चाहिए और नए गुण उत्परिवर्तन के कारण ही बनेंगे। और उत्परिवर्तन यानी डीएनए में जो चेंज होता है, डीएनए में चेंज कैसे आएगा? तो डीएनए में जो चेंज आएगा वो जीन के डिलीट हो जाने से, जीन के डुप्लीकेट हो जाने से, डीन के जीन के एक दूसरे से बदल जाने से, तो यहां पर उत्परिवर्तन ही, लैंगिक जनन से तो विभिन्नता का, लैंगिक जनन विभिन्नता का कारण बनता है, विभिन्नता का, ठीक है, विभिन्नता का कारण बनता है। और पूछा है आधुनिक मनुष्य के हाल का पूर्वज कौन है? आप जानते हैं कि मनुष्य के, तो आधुनिक मनुष्य के हाल, अच्छा होमोसेपियंस, ये आप जानते हैं आधुनिक मनुष्य का नाम है ये होमोसेपियंस, लेकिन पूछा है कि आधुनिक मनुष्य के पूर्वज कौन है इसमें से? जावा है, क्रोमैग्नन है, नियंडरथल है या पेकिंग है? पेकिंग वाला मानो आप जानते चीन वाले इलाके का है, नियंडरथल होगा, क्रोमैग्नन होगा। और जवाब एस डी यादव ने दिया है, रश्मि पटेल का भी है और वंशी का भी है, बहुत बढ़िया, प्रियंका का भी है। सही जवाब क्रोमैग्नन मानव जो है आधुनिक मनुष्य के हाल के ही पूर्वज हैं। और पूछा है कि भैया शब्द डेनिसोवन कभी-कभी समाचार पत्रों के माध्यम से किस संदर्भ में आते हैं, इसमें आपको बताना है किसको चुनेंगे आप, इससे जुड़ा हुआ क्या बताएंगे। डेनिसोवन कैसी प्रजाति है, क्या ये डायनासोर की प्रजाति है? तो डायनासोर की प्रजाति तो आप जानते हैं जुरासिक पार्क, आप जानते हैं जुरासिक एरा के होते हैं, जुरासिक, ट्राइएसिक, ये एरा आपके डायनासोर की है। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कि क्या डेनिसोवन एक गुफा तंत्र है तो ये भी गलत होगा। भारतीय उपमहाद्वीप के इतिहास में कोई भूगै हाँ भूवैज्ञानिक कल्प है, ये भी गलत होगा। तो ये आंसर भी आपका गलत हो गया, ये भी गलत है। तो क्या बनेगा? डेनिसोवन। आप सभी जवाब दीजिए, एक ऑप्शन बचा है। अब तो आप बता सकते हैं, अब तो आप बता सकते हैं कि सर जी ये होगा डेढ़ लाख वर्ष पूर्व यूरेशिया में रहने वाले, यूरेशिया में रहने वाले आदि मानव हैं। डेढ़ लाख वर्ष पूर्व यूरेशिया में रहने वाले आदि मानव है कौन? डेनिसोवन, यूरेशिया में रहने वाले। अगला सवाल पूछा है आर्कियोप्टेरिक्स क्या है? आर्कियोप्टेरिक्स पूछा है, इसमें से एक जवाब चुनना है। जुरासिक युग का सर्वपुरातन पक्षी, जुरासिक काल का सरीसृप, ट्राइएसिक काल का सरीसृप, ट्राइएसिक और जुरासिक दोनों काल का सरीसृप। चलिए इस सवाल का जवाब बताइएगा। इसमें आप जानते हैं आर्कियोप्टेरिक्स जो होते हैं वो एक तरह से क्या होते हैं भाई, तो एक तरह से कनेक्टिंग लिंक है, एक तरह से क्या है, जैसे आपने यूग्लीना को देखा होगा, यूग्लीना ना प्लांट के और एनिमल के कनेक्टिंग लिंक है। ऐसे ही आपने वायरस को देखा होगा, वायरस लिविंग और नॉन लिविंग के हैं।
और ऐसे ही आर्कियोप्टेरिक्स जो होते हैं ये आपके पास रेप्टाइल्स के भी हैं, रेप्टाइल्स, और साथ में किसके हैं, तो साथ में बर्ड के हैं, रेप्टाइल्स और बर्ड के। तो जुरासिक युग का सर्वपुरातन पक्षी है किसका है, इसका जवाब चुनिएगा, क्या बोलेंगे? तो ये सबसे पुराना पक्षी है जब सरीसृप चिड़िया बना था, तो ये रेंगता भी था, एक संयोजक कड़ी के तौर पर यह विद्यमान था जुरासिक काल में, संयोजक कड़ी के तौर पे, ठीक है। अगला सवाल है, मैमथ किसका पूर्वज है? घोड़े का। देखिए इक्वस अगर बोलता है, इक्वस, तो इक्वस बोलता है तो आपको बोलना है हाथ घोड़ा, लेकिन अगर आपसे मैमथ बोलता है तो आपको हाथी बोलना है। इसका जीवित, हाँ, इसका एक जीवाश्म मिला है, आप जानते हैं अंटार्कटिक वाले क्षेत्र में जीवाश्म मिला है। चलिए अगला है, डायनासोर थे किस के, किस काल के थे? पहली बात, क्या एम्फीबिया थे? नहीं भाई। पक्षी थे? नहीं भाई। सरीसृप थे? तो बिल्कुल ए और डी में से एक चुनना है। देखिएगा ऐसे आप आसान तरीके से सवाल को इजी कर सकते हैं, ठीक ना। हाँ, मिसोजोइक, सीनोजोइक, मिसोजोइक के बाद सीनोजोइक आता है, ठीक ना। तो सीनोजोइक बहुत ही एडवांस है, ठीक ना, सीनोजोइक नहीं होगा। एक ऑप्शन बचा डायनासोर। क्या ऑप्शन बचा आपके पास? डायनासोर। चलिए अगला सवाल पूछा है, जीवों के इवोल्यूशन के संदर्भ में इसमें से एक चुनिएगा। सैलामेंडर, अजगर, कंगारू, मेढक, केकड़ा, झींगा, ऑक्टोपस, डॉल्फिन, शार्क, पेंगोलिन, कच्छप और बाज। कच्छप का मतलब कछुआ। पेंगोलिन क्या पानी में उगते हैं? इसका जवाब चुनिए सभी लोग, क्या चुनेंगे? सैलामेंडर, अजगर और कंगारू, ऑक्टोपस, डॉल्फिन और शार्क। डॉल्फिन तो स्तनधारी है, शार्क स्तनधारी नहीं है तो कट जाएगा। पेंगोलिन, कच्छप और बाघ, कछुआ से बाघ नहीं बन सकता ना। सैलामेंडर पानी में, अजगर भी, और ये देखिएगा अजगर जो है आप जानते हैं, सैलामेंडर जो है ये भी स्थल पे है, अजगर भी और कंगारू भी। तो पूछा है विकास का कौन सा सही क्रम है? मेढक, केकड़ा, झींगा नहीं हो सकता, एक ही बच रहा है। ये भी परफेक्ट तो नहीं है लेकिन यही एक बचा है ऑप्शन में। ये सिविल का क्वेश्चन है। और यहां पर दो सवाल और बचे हैं आपके पास। पूछा है पादप जगत और प्राणी जगत की जातियों की बहुत बड़ी संख्या में ज्ञात किया गया।
अब बताइए सबसे अधिक जीवों की किसकी संख्या सबसे अधिक है? इसमें से दो चीजें हैं, एक है आपके पास कीट, एक है आपके पास क्या, इसमें दो चीजें हैं आपके पास, ध्यान दीजिएगा, कवक, कीट, पादप और जीवाणु। तो इसमें से कीट और जीवाणु में से एक बताइए, ये दोनों हटाइए, एक चुनिए। जी कीट होंगे, कवक नहीं होंगे, कवक हटा दिए। जीवाणु का होगा, किसका होगा बताइए? सभी लोग को याद रखना है, कीट जो होते हैं आर्थ्रोपोडा में आते हैं। ये सेकेंड लार्जेस्ट है। पूछा है सूक्ष्म जीवाणु बैक्टीरिया को देखा जा सकता है, बैक्टीरिया को कहां देखा जा सकता है? खाली आंख द्वारा, कंपाउंड या हेड लेंस के द्वारा? क्या बताइए? खुर्दबीन नहीं, ये दूरदर्शी सूक्ष्मदर्शी होते हैं, सूक्ष्मदर्शी खाली आंख द्वारा है। इसमें से किसके द्वारा देख सकते हैं? केवल और केवल सूक्ष्मदर्शियों के द्वारा ही आप देख सकते हैं, ठीक ना। किसके द्वारा देख सकते हैं? सूक्ष्मदर्शी के द्वारा, ठीक है। और जीवाणु की खोजकर्ता कौन है? ऐसे विषाणु पूछता है। और ये क्वेश्चन आपके लिए है और ये क्वेश्चन आप होमवर्क में इसका जवाब दीजिएगा, ठीक ना। लास्ट क्वेश्चन है, इसको आप होमवर्क में कमेंट सेक्शन में रिप्लाई दीजिएगा, ठीक ना। अड़तालीसवें सवाल का क्या कह रहे हैं भाई? कीट, इसका सही जवाब कीट है। अगर आप ro aro के लिए यकीन बैच से जुड़ना चाहते हैं तो आप मात्र छह सौ निन्यानवे रुपये में जुड़ सकते हैं ro aro के प्री और मेंस के बैच के लिए। तो बेहद शानदार और लाजवाब बैच है। पेड बैच से अगर आपको जुड़ना है तो MD Classes का ऑफिशियल एप्लीकेशन इंस्टॉल कीजिए, नाम नंबर रजिस्टर कीजिए, पेड कोर्सेज में जाइए और यहाँ से आप जाकर डायरेक्ट जुड़ सकते हैं। फ्री वीकली टेस्ट भी आप दे सकते हैं अगर आप यूपी की तैयारी कर रहे हैं तो यूपी स्पेशल के फ्री टेस्ट हर सैटरडे संडे होते हैं, आप यहाँ पर जुड़े रहिए। साइंस की क्लास डेली होगी, आप बने रहिएगा। ऐसे ही इसी समय डेली आठ बजे आपको क्लास कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा।
और याद रखिएगा, आपके कंधे पर जिम्मेदारी बहुत है, आपके माँ बाप की उम्मीदें आपके साथ हैं। हम आपके लिए यूपी संगम का ये टेलीग्राम लिंक देते हैं, अगर किसी तरह की कोई समस्या परेशानी है तो इस पर जरूर अपने मैसेज कर सकते हैं। ठीक है, चलिए, ये टेलीग्राम चैनल मेरा है। अगर आप मेरे से साइंस से रिलेटेड कभी कोई कंफ्यूजन आता है, आप इस टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं। Abhishek sir MD classes, direct आप जुड़ाव कर इससे जुड़ सकते हैं। तो आज के क्लास में आपके सहयोग के लिए आप सभी को बहुत सारा धन्यवाद। एक ही बात आपसे कहनी है, अगर इस साल आप ro aro की तैयारी कर रहे हैं तो एक बात आपसे पूछना है कि क्या ये तैयारी आप सीरियस तरीके से कर रहे हैं या एक ऐसा ही एक साल ऐसे ही गवा देना चाहते हैं। अगर आप ये तैयारी इस साल पूरे सीरियस तरीके से कर रहे हैं, गंभीर तरीके से कर रहे हैं, तो मेरे भाई मेरे दोस्त आपसे बस एक ही बात कहनी है कि समय से बड़ा बलवान कोई नहीं है। इस वर्ष एकदम बेहतर प्लान के साथ कोर्स को कवर कीजिए, मॉक टेस्ट लगाइए, अपने आप पर भरोसा रखिए और अपने आप को झोंक दीजिए। यह साल को अपने जीवन का सबसे अनमोल वर्ष बना दीजिए, जीवन का सबसे यादगार वर्ष बना दीजिए, क्योंकि आप जानते हैं कि समय से महत्वपूर्ण, समय से कीमती दुनिया में कोई नहीं है। यह वक्त आपका नहीं होगा। बहुत सारे लोगों ने आपसे कहा होगा कि नहीं होगा तुमसे, लेकिन आप सिलेक्शन लेकर यह प्रूफ कर दीजिए कि हर दुनिया का ना कहने वाला व्यक्ति गलत है। तो आप जब मुश्किलों के बीच चमकेंगे ना, तो आपका जो सितारा, जो आप जो सितारा बनेंगे वो ज्यादा चमकदार बनेंगे। हमारे हिस्से में जो भी मुश्किलें आएंगी आपके जीवन की, वो आसान करने के लिए हम हैं। डायरेक्ट टेलीग्राम चैनल पे मैसेज कीजिएगा, रिप्लाई के लिए हम हमेशा आपके साथ खड़े हैं। तो ये मत सोचिएगा कि आप अकेले हैं, यूपी संगम की टीम आपके साथ है। किसी तरह की कोई समस्या होगी तो मैं Abhishek UP Sangam by MD classes की तरफ से हमेशा आपके साथ तत्पर खड़ा हूं। वो पर्यावरण का क्वेश्चन हो या आपके लिए साइंस का क्वेश्चन हो, हमेशा दिन हो या रात, आपके संघर्ष के लिए, आपके सिलेक्शन के लिए, क्योंकि कहते हैं ना कि हर देव देवी एक और, ए माँ मेरी तू एक और। ये सिलेक्शन अपनी माँ के लिए, अगला एक सिलेक्शन अपने पिताजी के लिए भी ले सकते हैं आप। जय हिंद।